खड़ा कच्ची बस्ती पिछले 55 वर्षों से लोग रह रहे थे और यहाँ मंदिर, मस्जिद, स्कूल सभी चीजें मौजूद होने के बावजूद नगर निगम ने उस खड़ा बस्ती के लोगों को वहां से हटाया और ऐसी जगह ले आकर बसाया जहां किसी भी प्रकार की सुविधा वहां मौजूद नहीं है। खड़ा बस्ती के वसीम अकरम कुरैशी ने बताया कि 55 वर्षों से खड़ा बस्ती मौजूद है। नगर निगम के सारे नॉर्म्स को बस्ती के लोग पूरा करते आए हैं। इसके अलावा बस्ती का छह बार सर्वे भी हुआ, परंतु निगम ने बस्ती को यहां से हटाया और जयसिंहपुरा खोर प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत फ्लैट्स में भेज दिया, मगर फ्लैट्स को बस्ती के लोगों ने पचानवे हजार में खरीद कर रह रहे हैं। उन्होंने बताया कि हाईकोर्ट का आदेश था कि खड़ा बस्ती को पाँच किलोमीटर के दायरे में बसाया जाए। नगर निगम द्वारा पालड़ी मीणा में जमीन देने की बात कही, वहां भी जमीन नहीं देकर यहां लोगों को खड़ा बस्ती से तेरह किलोमीटर दूर जयसिंहपुरा खोर में, जो कि इकोलॉजिकल एरिया आता है, वहां बसाया, जहां पर पानी, बिजली, चिकित्सा, यातायात किसी भी तरीके की सुविधाएं नहीं है। उन्होंने कहा कि नगर निगम से मांग की थी कि आधी जमीन बस्ती वालों को दे दी जाए और आधी नीलाम कर दिया, परंतु निगम उस पर भी राजी नहीं हुआ। कोर्ट ने आदेश दिया कि नीलामी के वक्त में पहले बस्ती के लोगों को शामिल किया जाएगा। उन्होंने कहा कि उस बस्ती के सभी लोगों के दो तीन मंजिला मकान बने हुए थे, निगम उसका मुआवजा दे, परंतु निगम ने अभी तक उन्हें बने हुए मकानों का भी मुआवजा नहीं दिया।
इस चीज़ को कि गरीब लोग और बीपीएल परिवार कच्ची बस्ती के लोग बयासी हज़ार पाँच सौ रुपये की बोली से इसमें नहीं ले सकते। तो कोर्ट की मंशा ये कतई नहीं थी। कोर्ट की तो ये था कि जब इसको आप ऑक्शन करो ना तो इसको इन लोगों को भी दो ना, इनका पहला हक बनता है, तो आप मिनिमम प्राइस में आप हमें वो दे दीजिए। हम इनसे ये बात कर रहे हैं, ये हमारी बात को मान नहीं रहे और अपने हिसाब से इन्होंने बयासी हज़ार पाँच सौ रुपये की रेट रख दी। तो हमने ये कहा चलो ठीक है, आप हमें ऑक्शन में प्रायोरिटी भी नहीं दे रहे, तो आप ऐसा करो हमारे मकान जो आपने तोड़े हैं तीन तीन मंजिला, उनका कितना कंस्ट्रक्टिव एरिया था वो आपके पास रिकॉर्ड मौजूद है, उस रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग हमें हमारा मुआवजा दे दीजिए। इस रेट से आपने रेट किए, रेट आपने तय किए, हमने तो तय की ही नहीं, तो आप हमें मुआवजा दे दीजिए, हम कोई बात नहीं, हम अपनी आपकी बात मान लेंगे। लेकिन ये तो न तो इसका मुआवजा दे रहे हैं और न वहाँ पर इकोलॉजी जोन से हमारे हटाकर वहाँ पर कोई अच्छी जगह दे रहे हैं, क्योंकि हमने इनको कहा कि आज नहीं तो 20 साल 10 साल बाद में हमें वहाँ से खदेड़ दिए जाएंगे, हमारी संतानें हैं वो वो दर दर की ठोकरें खाएगी। हमें फुटबॉल बना के रख दिया कि इधर से निगम किक मारता है, उधर से जेडीए मारता है, उधर से यूडीएच मारता है और फुटबॉल बन के हम रह गए। तो हमारे ये भावनाओं से भी खेल रहे हैं, जज्बात से भी खेल रहे हैं, हमारे अधिकारों का ये हनन कर रहे हैं, हमें अधिकार नहीं दिए जा रहे हैं। कोर्ट के आदेश की पालना की बात करते हैं, कोर्ट के आदेश की अक्षर तो ये पालना नहीं करते। कोर्ट के आदेश की हम तो खुद ही कह रहे हैं कि माननीय कोर्ट के आदेश को हम मानने के लिए तैयार हैं, कोर्ट के आदेश की आप हूबहू अक्षर तो पालना कीजिए। 20 फरवरी 2015 का जो ऑर्डर है उसके 13 पॉइंट है, 13 पॉइंट में से एक ऑक्शन वाला पॉइंट है जो 13 नंबर का है, बाकी 12 पॉइंट भी है। आप 12 पॉइंटों को भी तो देखो, उनकी स्टडी करो और उस हिसाब से आप जेडीए अगर आपके ऑक्शन की ऑक्शन में प्रायोरिटी की चीज़ समझ में नहीं आती है नगर निगम के, तो माननीय न्यायालय को एक एप्लीकेशन दे और माननीय न्यायालय से पूछ ले कि ऑक्शन को आप डिफाइन कर दो, ऑक्शन में प्रायोरिटी का मतलब क्या डिफाइन कर दो, हम मान लेंगे, जो भी कोर्ट आदेश देगा हम मान लेंगे। वो ऑक्शन में प्रायोरिटी की एप्लीकेशन भी नहीं दे रहे, न कोर्ट को ये कोर्ट इनसे पूछ भी रहा है कि आप ऑक्शन प्लान लेकर आइए, लेटेस्ट लेटेस्ट ऑक्शन प्लान भी इन्होंने नहीं दिया है। तो हमारी तो एक ही अपील है कि हमें जस्टिस, हमारे साथ न्याय किया जाए, जस्टिस किया जाए। आप कोर्ट के आदेशों की या तो पालना कर लो या फिर इस ऑक्शन में प्रायोरिटी को आप कोर्ट से डिफाइन कर लो, उनसे कर, करवा लो, क्या बोलती है कोर्ट, माननीय अदालत क्या बोलती है। वरना तीसरी चीज़ ये है कि हमारे मकानों का हमें मुआवजा दे दीजिए, यही हमारी मांग है।
जनप्रतिनिधि से बात हुई आपके यहाँ आदर्श नगर विधानसभा क्षेत्र से?
जनप्रतिनिधियों से भी हमारी बात चल रही है, न, नगर निगम के डीसी साहब है, कमिश्नर साहब है, उनसे भी बात चल रही है। वो तो एक ही बात कहते हैं कि ठीक है, हमसे हम हम सकारात्मक सोच के साथ सहयोग करेंगे। तो हम ये कहते हैं ये सकारात्मक सोच आप निगम वहाँ माननीय अदालत में दिखाइए।